Nilanjan News में आपका स्वागत है। बिहार के उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी ने शुक्रवार को कहा कि माल एवं सेवा कर यानी जीएसटी परिषद 12 और 18 प्रतिशत दरों को एक नए स्लैब में विलय करने की संभावनाओं की जांच करेगी। हालांकि उन्होंने कहा कि परिषद के जीएसटी दरों को और तर्कसंगत बनाने या उनका विलय करने पर विचार करने से पहले कर राजस्व को स्थिर बनाए जाने की जरूरत है। जीएसटी परिषद के सदस्य मोदी ने ये भी कहा कि सामानों के ऊपर लगाए जाने वाले मूल्य टैग में सभी करों समेत मूल्य लिखा होना चाहिए। उन्होंने कहा कि जीएसटी परिषद 12 और 18 प्रतिशत कर दरों को एक नए स्लैब में विलय करने की संभावना पर चर्चा करेगी। ये दर इन दोनों के बीच की एक दर हो सकती है। वहीं फिलहाल 50 वस्तुओं को 28 फीसदी के दर दायरे में रखा गया है, जिनमें से कई वस्तुओं को इससे निकाला जा सकता है। उन्होंने कहा कि परिषद ने 178 सामानों पर कर की दरों को घटाकर कर से जुड़े 90 फीसदी मुद्दों का समाधान कर दिया है। उन्होंने कहा कि मैंने जीएसटी परिषद को सुझाव दिया है कि वस्तुओं पर अंतिम कीमत सभी करों को मिलाकर दर्ज की जानी चाहिए। मुझे उम्मीद है कि परिषद इस प्रस्ताव को मंजूरी दे देगी।